हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी हम Leftover Bread के साथ बनाएँगे। कई बार हम मार्केट से Bread लाते हैं और उसमें से दो चार Bread बच ही जाती है और इसी तरह पड़ी रहती है। उसी Bread का यूज़ करके कैसे हम एक नया Breakfast बनाकर तैयार कर सकते हैं, जिसको सब खुश होकर खा ले और साथ में Bread का यूज़ भी हो जाए। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक स्टफिंग बनाकर रेडी कर लेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर दो बॉईल किया हुआ आलू ले लिया है। आलू को ग्रेट कर लेंगे और इसे टेस्टी और चटपटा बनाने के लिए सबसे पहले नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और कुछ मसाले ऐड कर लेंगे, जिसमें हाफ टी स्पून चाट मसाला डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और साथ में डालें चिली फ्लेक्स। इसकी जगह आप चाहें तो रेड चिली पाउडर का यूज़ भी आप कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे एक छोटे साइज़ का प्याज को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, उसे डाल देंगे और ग्रेट करके अदरक डालेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया और काला नमक डालेंगे। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है काला नमक डालने से। इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे सारे मसाले आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो स्टफिंग बनकर रेडी है, हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। एक बड़ा बाउल लेना है और उसमें हाफ कप बेसन डालेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक घोल बनाकर रेडी करना है। बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा घोल बनाकर रेडी नहीं करना है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से घोल बनाकर रेडी करना है। इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं, जिसमें दो पिंच हल्दी डालेंगे, रेड चिली पाउडर डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं करना है। थोड़ा सा डालेंगे जीरा पाउडर, दो पिंच काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा दो पिंच गरम मसाला डालेंगे। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और साथ में डालेंगे एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। रेड चिली पाउडर का यूज़ किया, इसीलिए आप ध्यान से मिर्ची डालें या फिर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उसी हिसाब से आप मिर्ची कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक घोल बनाकर रेडी करना है। आप चाहें तो टमाटर भी डाल सकते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कटा हुआ, या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। हमने इसमें टमाटर डाल दिया है दो चम्मच। इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। एक Bread लेंगे और उसके ऊपर एक चम्मच बटर स्प्रेड कर लेंगे। ध्यान रखें बटर रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, तभी Bread के ऊपर अच्छे से स्प्रेड होगा। जब बटर अच्छे से स्प्रेड हो जाए उसके ऊपर एक चम्मच टोमेटो सॉस लगाएँगे और उसे भी अच्छे से फैला लेंगे Bread के ऊपर। आप देख सकते हैं हमने अच्छे से फैला लिया है। इसी तरह से आपको फैला करके रेडी करना है स्प्रेड करके। अब दो चम्मच आलू का स्टफिंग लेना है और पूरे Bread के ऊपर अच्छे से इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करके, आप चाहें तो नाइफ की हेल्प से या फिर स्पून की हेल्प से बिल्कुल अच्छे से Bread के ऊपर लगा करके रेडी कर ले। बिल्कुल इस तरह से।
हमने अच्छे से आलू के स्टफिंग लगा करके Bread रेडी कर लिया है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं और गैस के ऊपर एक तवा रखेंगे। आप चाहें तो कोई भी तवा या फिर फ्राई पैन भी रख सकते हैं। और उस पर एक चम्मच या थोड़ा सा बटर डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह कोई भी रिफाइंड तेल या फिर अपने चॉइस से घी भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। फिर इसके ऊपर बेसन का घोल एक चम्मच डाल देना है। घोल बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, इतना ही घोल डालना है जिससे एक पतला लेयर Bread के ऊपर आ जाए। फिर स्पेचुला की हेल्प से Bread के ऊपर बेसन को सेट कर लेना है इस तरह से। बेसन का घोल डालने से इस नाश्ते में एक तो Bread पकौड़ा का टेस्ट आएगा और साथ में हमने आलू का स्टफिंग डाला है और बटर से इसको सेक लिया है तो इसमें Bread टोस्ट का भी फ्लेवर आएगा। तो इसमें एक ही Bread में दो तरह का टेस्ट आएगा, Bread पकौड़े का भी और साथ में Bread टोस्ट का भी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बन करके तैयार होता है और इसे ढक देंगे जिससे अच्छे से नीचे से कुक हो जाए। और पाँच मिनट बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करने के बाद पलट लेंगे और दूसरी साइड भी एक चम्मच तेल या घी, बटर जो भी पसंद है आप डाल सकते हैं और उस दूसरी साइड भी अच्छे से सेक लेना है। तो हमने दूसरी साइड भी इसे ढक करके पाँच मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर सेक लिया है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है जिससे बेसन अच्छे से कुक हो जाए। जल्दीबाजी नहीं करना है, बेसन सेकने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। और जब दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए फिर किसी प्लेट में निकाल लेंगे। और चलिए एक मज़ेदार सी टॉपिंग कर लेते हैं जिससे इसका स्वाद और भी कई गुना बढ़ जाएगा। तो इसके ऊपर एक चम्मच टोमेटो सॉस लगाएंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर और थोड़ा सा धनिया डालेंगे। ऊपर से थोड़ा सा कोई भी नमकीन या भुजिया आप डाल सकते हैं। ये सब डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन डालने के बाद इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और काला नमक स्प्रिंकल कर देंगे, इससे इसका स्वाद और इन्हेंस हो जाएगा। बिल्कुल नए अंदाज और नए स्वाद में बना ये बची हुई Bread की recipe काफ़ी मज़ेदार है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो जब कभी आपके पास भी बच जाए Bread तो ये recipe एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना काफ़ी आसान है और बच्चों की फेवरेट होने वाली है। आप इसे Breakfast में या फिर शाम में चाय के साथ भी बना सकते हैं और गर्मा-गर्म इंजॉय कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।